हाजी वेरी गूद मॉनें सबस्रीक आल सीपीसी का एक्जेकुशन हम लोग कर रहे है ओर्डर हमने अल्मस्स 20 कंप्लीट करें 21 अभी इसेक्शन जो रूर्स है बैसिकले हमने जो रूर्स कवर करने है रूर्स 22 अन्वर्स हमने कवर करने है 22 से लेके 29 इस एक्शन में लोग कुछ करें कवर करने की सीपीसी का एक इंपॉर्टन जो फासित है वो एक्जेकुशन है जो सबसे लेंखी टॉपिक हमारे पूरे सीपीसी में सबसे याला सेक्शन से उसमें सबसे ज्याला लेंखी ओर्डर है आपके गेंज हमने एक्जेकुशन फाइल की है आपको नोटिस भेजने के जलूट नहीं है लेकिंग यह कुछ ऐसे सर्क्मस्प्रांसिस है जो रूल 22 में मैंशन की है जहां पर आपको नोटिस जो है वो आपको जजेजमन एटर को भेजना पड़ेगा जिसके अगेंज जहां फिर उस परिस पर्सफन और आपने एक्जेकुशन फाइल की है उसको आपको नोटिस भेजना पड़ेगा तो 22 जो इसकी हडिंग यह कि नोटिस टुशो पॉज का नोटिस आईए अगेंज एक्जेकुशन इन सर्टन केसिस उन person के against हम एक notice issue करेंगे notice होगा show cause notice कि आपके against execution क्यों ना start की जाए तो ये show cause notice होता है तो rule 22 कह रहा है कि अगर आपने जब application file की तो दो साल बाद file की है जब decree हो गई decree के दो साल बाद अगर आप application file कर रहे तो आपको show cause notice देना पढ़ेगा judgment letter को ठीकरी वहाँ पर specially mentioning कर दिया more than two is after the date of decree decree के दो साल बाद court कर रहे है कि अगर आप दो साल बाद अगर आप court में आप application को लेने के लिए तो अगर आप दो साल बाद अप्राय कर रहे होगा आपको notice issue करना पढ़ेगा judgment letter को कि आप बताओगी आपके against execution क्यों ना file की जाए second point अगर judgment letter की death हो गई तो उसका कोई legal representative होगा ठीक है जी अगर आपने legal representative के against suit file करना है application file करने execution की तो general rule क्या है इसमें basically notice आपको issue करना पढ़ेगा उन personal credit कारी में कि आपके against क्यों ना execution start की जाए तो पहला है judgment letter को कब जब दो साल बाद आप suit file कर रहे हो application file को रहे हो execution की तो दो साल हो चुकिक उसके बाद application file कर रहे हो judgment letter की against तो आपका यह rule है कि आपको notice issue करना पढ़ेगा show cause notice दूसरा point है अगर आप judgment letter की death हो गई उसके जो legal representative है वो person की guilt है अगर आप execution file कर रहे हो तो उनको भी as a general rule show cause notice आपको भीजना पढ़ेगा second point में mention ही है कि अगर ऐसी decree जो pass की गी है recipe protein territory में like section 44a में हमने किया था कि जब recipe protein territory में अगर को decree pass होती है अगर को supreme court देवार कियाती है कि supreme court उनके होती है जो तो definitely उसको हम लोग एक तरवा सकते हैं इंडिया में अगर उस decree को आपने इंडिया में एक जो करना है तो definitely आपको show cause notice आपको इशू करना पढ़ेगा judgment letter को जांकर legal representative को whatever जो भी आपने से थर्ड पाइंट मेंशन कर दिया अगर कोई person insolvent declare कर दिया लाइक judgment letter judgment letter को court ने insolvent declare कर दिया पर सीडिन स्टार हो गई तो एक receiver point कर दिया जांसाइब पाइंट कर दिया court ने तो law कहता है कि उस situation में आपको assignee को जा receiver को show course notice आपको भीजना पड़ेगा अगर उन person के case आप execution की application फाइल कर दिया तो क्योंकि अभी उनका process चल रहा है तो वह है see point कि against the assignee and the insolvency where the party to the decree has been an urge to be insolvent उसके regarding insolvent declare कर दिया अब receiver point letter का assignee है तो उसके regarding उसको show course notice आपको भेजना ही पड़ेगा तो यह तीन provision थे जहां पर आपको show course notice आपको भेजना पड़ेगा यह mandatory है वहां पर word जो यह basically mandatory है जी दूसरी बात court जो execute कर रहा है decree को shall issue a notice to the person against whom execution is supplied for acquiring him for show course notice on the date so fixed why the decree should not be executed against him तो यह तीन जो situation मैंने बताई थी आपको इन तीनो situations में जो court है वो दूसरी party को show course notice बेजेगा जिस party against आपने execution जो file की है तो यह requirement है हमारी further proviso add कर रखी है proviso रहने add कर देगी यहां पर notice you have no such notice shall be necessary यहां पर notice है वो जरूरी नहीं है कब जरूरी नहीं है in the consequence of more than two years having elapsed between the date of the decree and application for execution date of decree and application जब date of decree हुई और जो date of application है जब अपने application file है जब अपने application दो साल complete हो गए है तो as per general rule मैंने का था 22 के first जो part है कि जब दो साल complete हो गए दो साल बाद अगर आप application file कर रहे हो तो आपको show cause notice बेजना पड़ेगा लेकिन आपको show cause note बेजने की जरूरत नहीं है it's not so compulsory in case in case अगर किसी person ने application लगा दी execution की कोई previous application गई हो या previous पहले इसको application गा रहे है इन दो साल के भीच में तो दुबारा उसको show cause note बेजने की जरूरत नहीं है तो यह प्रवाइज होती if the application is made within two years from the date of the last order against the party against whom the execution is supplied for made on any previous application for execution law करता है कि आगर इन दो साल में date of degree के भीच में जब आपने यह application file की है तो दो साल बाद file की है उससे पहले अगर आपने कोई application file की है पहले भी execution के regarding तो यह two years के make जो basically show cause note बेजने की जरूरत नहीं है law कहता है कि एक person जिसकी property हो सकता ही दो जगा state situated हो तो वहाँ पर उससे पहले partly क्योंकि fully तो वो comply नहीं कर सकता अगर उसकी पंजाब में एक property है और एक हर्याना में property है और पंजाब में जो property है वो 5 lakh की है और जो हर्याना में property है वो 15 lakh की है total 20 lakh होता है जो degree older है उसके favor में degree 25 lakh की है तो उसको 25 lakh को मिलेगा नहीं तो उसने पहले Punjab में file की within 2 years और वहाँ से जो property sale करके उसको 5 lakh मिल गया अब second उसने application file की हर्याना में तो law कहता है कि जो second application वो दो साथ बाद चाहे data of degree के दो साथ बाद file की गी हो लेकिन पह important है अब second clause क्या carrier rule second key sub rule 2 of rule 22 nothing in the following sub rules shall be deemed to preclude the court from issuing any processing and execution of a decree without issuing a notice thereby prescribed if for reason to be recorded यहाँ पे जो हम बात करें 22 rule की 22 rule के गहरा है कि show cause notice भेजना जरूरी है तीन situation में तीन situation बताइए है जापर decree holder के decree judgment order के गेंज आपर दो साथ बाद file की है जहाँ पर basically legal legal representative अगर अगेंस आप file कर रहे हो like in case of insolvency आप assignee और receiver को show cause बेजोगे तो यह तीन situation है but law कहता है कि आपको show cause बेजने की जूरूरती है इस इस डिस्क्रिशनी पाफ़लता court clause को in case अगर court को लगा कि notice अगर भेज जाएंगे तो unreasonable delay होगी unreasonable delay होगी जहां justice हम लोग नहीं दिला सकते अगर हम लोग show cause बेज़ेंगे क्योंकि अगर in case show cause बेज़ेंगे तो हम में लगता कि शायद वह परसन भाग जाएगा जाएगा जाब वह प्रॉप्टी अपनी sale कर देगा whatever जो भी तर रीस है law कहता है इस show cause बेजने की जूरूरती है क्योंकि अगर in case show cause बेज़ेंगा तो वहां पर unreasonable delay हो जाएगी तो दिस इस 22 अब 22 ए क्या है 22 ए क्या है sale not to be set aside sale हो गई उसको set aside नहीं कर सकते है वो उसको cancel नहीं कर सकते तो sale not to be set aside on the death of the judgment debtor judgment debtor की death हो गई so what जो sale हो गई उसको cancel नहीं कर सकते है before the sale but after the service of the proclamation of the sale अब यहां पर important बात है कि इसकी heading क्या कह रही है इसकी heading प्री साथ समझो वहां पर word के लिखा है कि judgment debtor की death हो रही है कब हो रही है before तो sale हो रही है sale से पहले death हो रही है लेकिन proclamation issue होने के बाद जो है वो death हो रही है कि इसकी यह जो property है यह हम दो इसको निलामी में sale करेंगे publicly और उसकी date fix कर देते हैं वो उसको publish कर देते हैं news paper में जा आधरवाज अड़रटाइजम्ट कर देते हैं जा उसको speaker में बोल के उनको बोल देते हैं वो निलामी करने है तो उस दिन निलामी हो जाएगी लौ कहता है जब proclamation issue होई है sale के regarding और जब sale होई है इसके बीच में जब judgment letter की death हो गई तो actual में death का आमें पता नहीं था और actual में sale भी होगी property तो law कहता है कि sale को set aside नहीं किया जासता उसको cancel नहीं किया जासता इस इस रोड 22A वहाँ पर लिखा है और वर वर्णी property is sold in execution वहाँ पर लिखा है यह पर लिखा है यह निलामी में बेज दी पब्लीकली auction में बेज दी ठीक है जी sold in execution लिख जी तो sale shall not be set aside जो sale उसको set aside नहीं किया जासकता मेरी by reason की judgment letter की death हो गई है कब हुई है proclamation issue के बाद और sale होने से पहले उसकी death होई है law कहता ही so what क्योंकि proclamation जो था वो system proper हमारा valid था proclamation सही होई है उसके बद sale भी सही होई है अब इस बीच में अगर judgment letter की death हो रही है तो it doesn't matter इसका मतलब यह नहीं कि sale ही का इसल कर दे हम लोग अगर sale lawfully procedure procedure adopt करके हुई है तो sale valid है not this is the failure of the decree holder to substitute the legal representative of the deceased अब इसमें इसी के लिए क्या है कि जब proclamation उश्य हुई sale of property तो law कहता है कि यह जो decree order है क्योंकि देखो जिस परसन है अगेंस्ट आपने execution file कि आप वो तो person की death हो चुकी है तो उसका legal representative को आप पार्टी बना देंगे लेकिं यहां पर decree elder को अगर suppose नहीं पता तो उसको पार्टी के बनाएगा तो law कहता है यह अगर judgment elder की death के बाद अगर जो decree holder है वो legal representative उसके जो legal representative उसको पार्टी नहीं बनाता इसका मतलब यह नहीं कि अब वहां पर decree issue of notice, show cause notice ठीक है कि हमने भेज़ दिया show cause notice अब law करता है कि 22 में आपने show cause notice भेज़ गया तीन situation में अगर execution की application दो साथ बाल फाइल कर रहे हो जहां आप legally present against आप पर execution फाइल कर रहे हो जहां इनके उसब insolvent के regarding receiver और assignee को आपको show cause notice भेज़ ना पड़ेगा तो तीन situation है law करता है कि उनको notice आपने send कर दिया अब rule 23 क्या करेंगी after issue of notice उसके बाद procedure क्या होगा तो simple सा procedure आए लिए where the person to whom the notice is issued अगर वो court में नहीं आया in spite of कि हमने उसको notice बेज़ उसके बाद भी नहीं आया जब वो आ गया लेकिन उसने proper court को satisfied नहीं किया तो वहां पर बहुत लिखा does not appear और does not show cause to the satisfaction of the court तो law कहता है simple सी बात है हम लोग फिर execution करेंगे करेंगे तो show cause notice in case of judgment error appear नहीं होता legal रे प्रिश्वर नहीं होता Assign your receiver और और परसेवर पाइन कि हो अगर वो court में पेर नहीं होते in spite of कि उसको service हो चुकि है उसको notice मिल चुकि है वो नहीं आ रहे जब वो आ रहे है court में तो वो justified नहीं कर रहे तो law कहता कि आपके against हम लोग execution सबरूल 2 of rule 23 क्या करा है कि where such person offers any objection अब वो कह रहा है अगर वो जुनको notice भेजा था वो person court में आ गए और court में आगे वो objection क्रेंट करेंगी सारी हमारी यह objections है तो law कहता है यह उनकी objection को सुनना पड़ेगा और उसके बाद execution होनी है या नहीं होनी सब्सक्राइड करेंगी ठीक है तो यह रहा है then we have our rule number 24 24 process for execution अब execution start होगी उसका process जो है हमने start कर दिया अगर जो हमने पहले 22 के regarding हमने जो notice बेजने थे वो उसको दे दिया हमने ठीक है उसके regarding उसको show notice को उसको call कर लिया वो court में आ भी गया तो उसके बाद process चुरू हो रहेगा हमारा execution का 24 में तो 24 रूल क्या कर रहा है कि when the preliminary measures कौन से 22 sections 22 rules हमने notice बेजना था वो हमने बेज दिया अगर वो comply होगे तो जो issue है वो process जो acquisition का process है वो court start कर देगी तो start the process regarding the acquisition of the decree अब sub rule 2 of 24 यह कर रहा है कि जब process start होगा तो हर proceeding जो है वो date wise चलेगी किस process में किस दिन में क्या process हुआ और वो date क्या की तो वो लिखा है every such process बेर date the day on which it is issued कौन सी date में क्या issue की है लेकिव process तो start हो गया और process start होगा तो definitely कहीं न गयी आपको उसको attachment करनी पड़ेगी फिसेर करन है उस date को वो specially mention होगा तो date and time सब कुछ mention होगा जो officers होगा है उनकी proper seal लगेगी जब भी order pass किया दाएगा तो वो process के regarding वो proper rules है वो हमारा process है subgroup 3 किया रहा है कि जितना भी process होगा हमारा execution के regarding a day shall be specified on and before which it shall be executed कब execute किया गया है जब किया जाएगा वो specify आपको करना पड़ेगा ठीक है और जब वो officer अगर आपको officer appoint कर दिया तो वो officer जो है basically अगर वो execute कर लिए तो वो वापिस आगे court को report देगा तो आपर रहेगा and a day shall be specified on or before which it shall be returned to the court but no process shall be deemed to be void if no day for its return is specified बेगा ही यो कि हमने तो issue कर दिया गी within 21 days में आप execution file करके court में दो तो सील्दर को बेज दिया क्योंकि ये सील्दर को बेज आते हैं क्योंकि property जो है वो सील्दर office में register होती है तो अगर court को लगता है कि उसकी property हमें निलाम करनी है पब्लिक ये उसको sale करनी है auction में sale करनी है तो वो register को बेजते हैं कि इसकी sale करके इसकी proceeding code में deposit करा दो तो वो suppose time mention कर दिया कि 4 month 5 month में आपको ये complete कर रहा है अगर suppose वो time नहीं mention किया इसका मतलब ये नहीं कि वो process जो वो void हो जाएगा process कभी भी void नहीं होता तो it is the वो discretionary public code जो उसकी register किया दे है and it is the responsibility of the register to कि वो within the reasonable time वो उसकी auction करके उसको sale करके और उसको property जो property उसकी sale किया उसकी जो पैसा जोगी कठा हूँआ वो code में deposit करा दो ठीक है जी तो ये process नहीं नहीं रा रूल no.25 endorsement on process endorsement में कुछ लिखना process में तो जो भी officer जिसको हमने power दे दी है कि आप इसको जाओ और इसको execution करके आओ तो वो officer की बाद कर रहा हूँ तो officer जिसको हमने entrustment की है कि आप execution करो वो endorsement करेगा shall endorse there on the day on at the manner in which it was executed अगर हमने रिश्टार को दे दिया कि आप इसको publicly इसको sale कर दो तो वो person जाके उसको sale करेगा तो वो किस दिन sale हुई है क्या process हुआ है किस manner में sale हुई है if it was not so executed the reason why it was not executed अगर वो execute नहीं की उसने तो उसको mention करने में बढ़ेगा कि मैं उसकी execution क्यों नहीं कर पाया ठीक है जी and shall return the process with such endorsement to the court तो वो अपने handwriting में endorsement करके वो court को वापस बढ़ेदेगा दो चीचे उसमें mention होगी जात उसने execution कर ली है तो किस manner में की है किस दिन की है वो mention करेगा अगर वो execution करने में fail होगया officer तो वो mention करेगा कि इसकी execution नहीं हुई क्यों नहीं हुई उसके reason भी specified करेगा ठीक है जी कि दूसरा sub route क्या कर रहा है हमार 25 का कि जब उसे endorsement कर दी कि मैं execution नहीं कर पाया तो जो court shell है उसको call करेगी officer को ठीक है जी और उससे question करा पूछ सकती है कि आपने क्यों नहीं किया तो वापे वो लिखा है the court shell examines him means officer को वो examine कर सकती है touching his alleged inability वो court उसे पूछ सकती है कि आप क्यूं आप execute नहीं कर पाए execution को कि आपको वो power दी थी आपको duty दी थी आप लेकिन आपने वो execute नहीं किया वो reasons court उसको examine करके पूछ सकती है ठीक है जी तो इसलिए उसको summoning way लेकि उसको examine करेगी तो उसके regarding court जो है आप reasons record करके वो लिख अब यहां पर जो rule 26 है वो कह रहा है when court में stay execution stay execution आपने execution decree holder ने तो execution file कर दी अब यह important काफिए 26 rule decree holder ने तो execution करवा ने थी तो उसने तो application file कर दी execution कि कि सर इसकी execution कर दो अब execution करने के बाद basically process टोने के बाद जो judgment debtor है अगर वो उसने court में apply कर दिया कि सर इसकी stay कर दो वो को justified भी कर रहा है तो rule 26 जो है वो important है वो apply हो जाएगा अब 26 rule क्या कह रहा है the court to which a decree has been sent जिस court को decree भीजी गई है उसको execution करने के लिए shall upon sufficient causes being shown by the judgment debtor stay the procedure अगर judgment debtor court में आ गई उसको justified कर रहा है कि sir please request है हमारी four month तक रूप जाओ मेरी वेटी की शादी है उसके लिए मुझे पैसे उसकी शादी के लिए चाहिए तो उसके बाद आप मेरी चाहिए property sale कर देना कुछ भी कर देना अगर वो शप्री से जो कर रहा है तो उसकी जो execution को stay लगा दिया ही that means वो willing एप पे करने के लिए but this time वो possible नहीं है उसके लिए payment करना जहां वो यह अगर वो यह साबित कर दे इसर जो हमारे relatives हैं जो हमारी कर गया तो definitely वो execution पे stay लगा देगा देगा ठीक है लेकिन यह stay होते है वो for the time being होती है क्योंकि जिस court को अपने execution में भेजा है ना उसके पावर में कि वो permanent stay लगा देगा देगा क्योंकि उसको भेजा है ना execution के लिए आप execute करो तो उसके पावर execution की है तो वो for the time being वो stay लगा लेगा temporary stay और वो judgment debtor को कहेगा कि आप दूसरी court में जाओ जिस court decree pass किया है वहां से permanent stay आप लेकिया रहो ठीक है तो वो rules है वहां पे word लिखा है stay the execution of such decree for an reasonable time कुछ समय के लिए वो stay लगा देगा to enable the judgment debtor और हम वो court जो है वो judgment debtor को कहेगा कि भई आप उस court में apply करो जिस court ने decree pass की है ताकि वो आपको permanent stay लेज सके अगर आप permanent stay लेके आओगे तो execution नहीं होगी for the timing मैंने आपको 15 दिन के लिए 20 दिन के वन मत के लिए मैंने आपको for the timing आपको stay दे दिया आपकी और आप court में जाओ और वहां से permanent stay लेकिया हो ठीक है तो जो order होगा stay का और for an order related to the decree for our execution which might have been made by the code of first instance of our application account if execution has been issued thereby or if application for execution had been made there too अब यहां पर दो चीज़े हैं like suppose जो यह नहीं है कि मैंतो अगर court ने decide कर दिया तो आप execution में नहीं जा सकते filing and appeal doesn't mean कि वो decree holder जो है वो execution की application नहीं file कर सकता decree holder के फिबर में फैंसला हो गया ठीक है जी decree holder ने immediately execution file कर दी अब वहां पर judgment letter appeal में चला गया कि नया जी इसमें जो जीचे वाली court तो judgment सहीं नहीं फैंसला सहीं नहीं किया I am agreed और मैंने appeal उसे appeal file कर दी higher court में अब higher court में में जब हो चाहे हो session court हो चाहे हो high court हो वहां पर appeal file कर दी इंदा main time execution की file भी है तो execution court वो उसको execute करेगी करेगी जब तक appellate court उसको stay नहीं लगा लगा लगी तो usually क्या होता है कि जो हम लोग appeal में याते हैं तो उसमें हम लोग एक application लगा लगाते है higher court में जहां पर appeal court में के साथ जो नीचे वाली court है उसको order कर दो कि वो execution stay लगा लिए अगर वो stay लगा लिए तो well and good otherwise जो नीचे वाली court है जिसको execute करना है वो execute करेंगी करेंगी ठीक है जी तो यह है जब फिर आप permanent stay ले आओ तो well and good है तो यह process हमारा stay of execution का होता है अब sub rule 2 क्या करेंगे 26 का कि where the property और personal judgment debtor has been seized under the execution execution में property siege कर ली जाए judgment debtor के जो persons है जाहे वो कुछ ornaments है जाए कुछ भी है अगर वो हमने siege कर लिए तो later on क्या है कि which should the execution may order the distribution of such property जो court ने execution करनी है तो in case अगर कुछ ऐसा हो गया कि judgment debtor report को कह रहा है कि मुझे restore करके दो वो property आपने siege कर ली executing court ने आपकी property siege कर ली यहाँ पर mention किया हुए under the execution और बाद में आपने justified कर दिया court को कि court जो फैंस लाए अपिरेंट court ने मेरे favor में सुना दी गया क्योंकि नीचे degree holder के favor में था आपने appeal file कर दी वो आपके favor में लो गया in the meantime execution चल रही थी और execution में आपकी property siege करके रख दी court ने आपके और आनट जा अधर इस property वो siege करके रख दी तो court को आप apply करोगी कि वो property मुझे restore करो क्योंकि यह appealant court ने मेरे favor में फैसला सुना दिया और वो decree holder जा है वो decree holder नहीं है मैं decree holder हूँ तो वो court से request कर सकता है कि मुझे property मेरी restore करो जा मुझे discharge करो ठीक है वो कह सकता है सब rule 3 क्या कह रहा है power to require security from or impose condition upon judgment debtor अब judgment debtor पे हम लोग जो executive quote है वो conditions impose कर सकती है security भी ले सकती है तो वह आपे बोल लिगा before making an order to stay execution जो भी execution stay कर लिए आपने request किया court से तो law कह रहा है कि मैं order बात में सरा हूँग execution stay करने का उससे पहले आप security देदो आपके against दसला का जो है basic decision हो है आप मुझे security देदो कुछ land secure कर दो जा कुछ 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 भी करो मुझे security देदो उसके पाद मैं आपको stay लगा दो तो कुछ conditions है वो impose कर सरफ यह court order करने के time के court restore कर रहे है court वापिस आपको property कर दिया है तो वहाँ पर भी आपस condition दिमांड कर सकती है court और at the time of discharge the judgment letter the court shall require such security and impose such condition as a thing fit थिक है जी तो stay के लिगारी जब judgment letter जो है वो court से stay ले रहा है execution के लिगारी की execution को यहीं पर रोग दिया जाए है तो court order करने से पहले judgment debtor से security की demand करें लिए खेक है लिए तो यह rules है हमारे 26 के और 27 क्या कह रहा है liability of judgment debtor discharge judgment debtor जोसको discharge कर दिया उसकी liability की बारे में बात की जा रही है 27 कह रहा है no order of restitution or discharge under root 26 shall prevent the property or person of a judgment debtor from being retaken in execution of the degree sent for execution law कहता है कि जिस 26 rule में execution stay कर दी थी हमें उसकी property वापिस कर दी जो हमने siege कर लिए तो law कहता है कि उसकी property दुबारा से भी हम लोग retake कर सकते हैं उसको दुबारा भी हम लोग siege कर सकते हैं इसका मतलब यह नहीं है further proceeding execution की चलेगी तो उसके regarding आपकी property दुबारा से हम लोग retake कर सकते हैं मतलब word लिका है retake ठीक है for being retaken in execution of the degree sent for execution तो law कहता है कि आपकी property दुबारा अगर हम लोग लोग एक बार शोड़ रहे हैं आपकी property जो siege की थी उसको लोग वापिस कर रहे हैं आपको restore कर रहे हैं तो आपनी property in case जब भी aggression दुबारा होगी तो आपकी property दुबारा से retake ही जा सकते है then rule number 28 order of code order of the code which passed the decree or of appellant code to be binding upon the code applied to the ठीक है तो यहां पर board लिखा है applied to that means अगर किसी ने execution की application file कर दी दूसरी side judgment letter appeal में चला गया तो वहां पर उसके रिकारे 28 जो है root क्या कह रहे है any order of the code by which the decree was passed or of such code of appellate as a foreset in relation to the acquisition of decree shall be binding upon the code to which the decree was sent for the execution execution आपने यह B code में डाल दी ठीक है लिए आपको यहां में बिताता हूं A और B यह decree order है यह judgment debtor है ठीक है लिए अब इसके against फैसला हो गया यह appeal में चला गया और यह execution में चला गया इदर execution में चल रही है और इदर appeal में चल रही है दोना pending है लेकिन appeal का जो फैसला है वो इसके उल्ट आ गया इसके favor में आ गया तो जो higher court है appellant court का जो फैसला होगा definitely executing court में तो binding हो गई होगा अब executing court उसको execute दिना किरा से दिया कि वो किस decision को exit कर रही है पहले वाली court को अब उसका decision तो challenge कर दिया है उपर वाले court ने और applicant court ने जो नीचे वाली court का decision दा वो उसको गलत ठहरा दिया और अपना फैसला सुना दिया court ने कहा कि यह जो फैसला नीचे सुनाया गया वो गलत है और यहाँ पे B के favor में फैसला होना चाहिए तो B को अब बिक्री होल्डर बना दिया तो definitely जो पहले वाली execution वो वहीं पे खत्म हो जाएगी ठीक है टी then we have a rule 29 stay of execution pending suit between the decree holder and the judgment letter law कहता है कि कही ऐसे situations आयती है ज göz है झाल Decree Holder और Judgment Determ Decree Holder Executional File कर दी ठीक है जी Executional File कर दी Judgment Determ ने Court तो कहा कि हमारे बीच एक Case Pending है हमारे बीच ठीक है जी जो suit चल रहा है उसके लिए आ लिए तो उसकी Heading के लिए है Stay of Execution Pending suit between the decree holder and the judgment letter अगर हमारे बीच में एकर suit pending है कोई तो Execution stay लिए कोट कोई भी तो वापर बढ़ने का Where a suit is pending in any court किसी भी कोट में Against the holder of the decree Against the holder of the decree Of such court ठीक है जी अब यहाँ पर decree holder कौण है यह है लेकिन इसने किसी और कोट में Judgment letter ने decree holder के गें suit file किया हुए तो यह तो important है Like suppose मैं आपको यहाँ एक्जेंपल दे रहा हूँ कि decree holder के favor में 10,000 का फैंसरा होगा ठीक है जी Judgment letter कोट को कह रहा है जिस कोट में एक्जिशन file किया है उसको कह रहा है वो suit at least argument stage पे है उसका result आने वाल है तो kindly इसकी execution stay लगा दो जब तक वो result नहीं आए था तब तक इसकी execution stay लगा दो क्योंकि ऐसान हो कि आप मुझसे लग 10,000 का ले लें तो बाद में 25,000 का अगर मेरे favor में decision आगया तो वो वहाँ से भागी जाए तो मैं आपके 25,000,000 काहां से recover करूँगा तो assist situations में जो rule 28 कह रहा है 29 की assist situation में court जो है वो execution stay लगा से लगा दो So the court में on such terms as to the security और otherwise I have to think with stage execution until the pending suit has been decided लेकिन stay तभी लगाएगी जो judgment letter जो है विससे उसको condition लगा से लिगा कि आप security deposit आदो मैं stay लगा लती हूँ तो 10,000,000 की मुझे स्क्योंकी दे दो मैं stay लगा लती हूँ और तब तक मैं सुनू कुछ जब तक आपका पहले वाला case क्योंका अफ ऐसा नहीं होगा तो assist situations में code ऐसा कल सकती है ठीकरी Provided that if the decree is one for the payment of money the court shall if it grants stay without requiring duty requires reason for sorting law के तही अगर 10,000,000 लेने है decree holder ने judgment letter थे और judgment letter ने कहा जिए है किसाना हमारे बीच में और suit file किया हूँ है मैंने इससे 25,000,000 लेने है तो यह जो money के लिकाड़ी suit है 10,000,000 का money के लिकाड़ी तो court कहता कि इस situation में अगर judgment letter से जो executing code security नहीं ले रही तो उसको reasons record करने पड़ेंगे code को कि मैं उससे security दसना की क्यों नहीं ले तो this is all about the rule up to section 29 जो next हमारा जो होगा वो lecture का mode of acquisition के लिकाड़े होगा वो सबसे important वो भी topic हमारा है तो in case में अगर कोई doubt हुई तो please आप पूछ लेना तो मैं तो मैं तो मैं सचीगा